HTML और CSS को यूज़ करके हम लोग एक वेबसाइट क्रिएट कर रहे थे। मैंने आपको ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो के अंदर इसका डेमो चेक करा दिया था, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी देख सकते हो। हम लोग यहाँ पे शॉपिंग कार्ट के ऊपर काम कर रहे थे और ये हमें यहाँ पे क्रिएट करना है। इसको फॉलो अप करते हुए इतना पोर्शन हमने कंप्लीट कर लिया है और आज की वीडियो के अंदर हम लोग इसको एक स्टेप और आगे लेकर के जाने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑल राइट, अगर मैं इसको अब इससे मैच करूं तो आप देखोगे कि इस जगह पे प्रोडक्ट वन टू थ्री इंक्लूडिंग उसका रिसाइकल बिन, ये प्रोडक्ट वन, प्रोडक्ट टू और प्रोडक्ट थ्री यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब हमें क्या क्रिएट करना है, इस जगह पे लिखा होना चाहिए टोटल, उसका टोटल हो और एक बटन यहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए। तो पहले तो हम इसको क्रिएट करते हैं। इस चीज़ के लिए मैं आ गया अपने कोड पे। कोड पे आने के बाद आप देखोगे ये डिव हमारा यहाँ क्लोज हो रहा है। ध्यान दे, ओवरऑल जो डिव है ना वो अभी रहता है। ये जो है ना मेरा शॉपिंग कार्ट, इसका जो डिव है वो इस जगह पे क्लोज हो रहा है। लास्ट में मेरे पास हेडर क्लोज हो रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक डिव रहेगा हेडर के ऊपर। यहाँ पे आकर के मैंने क्रिएट किया एक डिव, उसका एक क्लास नेम एलोकेट करते हैं, लेट्स मेक इट टोटल. मैंने इसका क्लास नेम दे दिया टोटल और यहाँ पे स्पेस दे करके मैंने टाइप किया टोटल स्पेस कोलन स्पेस। इसको टोटल करके देख लेते हैं ये कितना आया है। मैंने प्रोवाइड किया है सिक्स, सिक्स और फाइव हो गए इलेवन, और चिकन का प्राइस जूम कम करके देख लेते हैं एट, ऑलमोस्ट यहाँ पे आप कह सकते हो नाइनटीन, थोड़ा सा कम है, आप इसको कैलकुलेट करके इसको देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको प्रोवाइड किया, लेट्स मेक इट 18.97। आगे इसके हम यहाँ पे डॉलर लगा देंगे, तो इसको मैंने यहाँ पे डॉलर साइन प्रोवाइड किया। सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो वो नीचे चला गया है। जूम कम करके दिखाऊंगा तो आपको यहाँ पे वो देखने को मिलेगा। ऑल राइट, सो यहाँ पे एक काम करते हैं, ये भी अप्लाई कर देते हैं। अब इसके नीचे मुझे रिक्वायरमेंट है कि एक चेकआउट का बटन हो, तो यहाँ पे आकर के मैंने पहले तो एंकर टैग बनाया, A H R E F equals to, इसको प्रोवाइड कर दिया मैंने हैश, इसका भी एक क्लास स्पेसिफाई कर देते हैं, लेट्स मेक इट बी टी एन, और बाहर आकर के हमारा एंकर टैग हम क्लोज करेंगे और यहाँ पे इस बीच में हमें देना है मैसेज। बटन के ऊपर मुझे दिखाना है चेकआउट, तो मैं इस जगह पे आकर के टाइप करता हूँ चेकआउट। ऑल राइट, इसको सेव करते हैं और यहाँ पे आके एक बार रिफ्रेश करते हैं।
तो वो नीचे गया होगा। कंट्रोल ज़ीरो से देखते हैं, जूम कम करके देखता हूँ मैं यहाँ पे, वो सारा कुछ आ चुका है। कंट्रोल ज़ीरो से वापस पहले की तरह। अब हमें इसका CSS यहाँ पे क्रिएट करना है ताकि दिखने में ये कुछ इस तरीके का लगे। लेकिन CSS का कोड करने से पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी मिलती है, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, इसके CSS को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे आकर के सबसे नीचे आ रहा हूँ पहले तो मैं, और यहाँ पे थोड़ा सा कोड को सेपरेट कर लेते हैं। HTML में आएंगे तो देख लेते हैं हमने इसका क्लास नेम क्या क्रिएट किया है। आप देख सकते हो शॉपिंग माइनस कार्ट। तो इसको मैंने कॉपी किया और इस जगह पे आकर के मैंने इसको कहा हेडर के अंदर डॉट शॉपिंग कार्ट नाम का एक क्लास है, इसका जो पोजीशन है ये एब्सोल्यूट कर दे। सेव करते हैं और यहाँ आके रिफ्रेश करते हैं तो पोजीशन हो गया एब्सोल्यूट, कचड़ा हो गया, उसको इग्नोर करो। जिस तरीके से सर्च बार को हमने राइट हैंड साइड पे दिया था ना, उसी तरीके से इसको भी हम बुला लेंगे। तो पोजीशंस को सेट कर देते हैं। तो मैंने कहा टॉप से ये किस जगह पे जाएगा, मैंने इसको प्रोवाइड किया 110% पे। इसको सेव करते हैं ताकि वो नीचे की तरफ खिसके। तो आप देखोगे ये इस जगह पे खिसक चुका है। इसी के साथ साथ मैं इसको अलाइनमेंट प्रोवाइड करता हूँ कि राइट हैंड साइड से ये कहाँ पे जाएगा। वही सेम काम जो हमने सेलेक्ट बॉक्स को किया था, आई मीन सर्च बॉक्स को किया था। टू आर ई एम प्रोवाइड किया तो वो इस जगह पे आ गया, डिपेंडिंग अपॉन जो भी उसका फॉन्ट साइज था वो आर ई एम में कन्वर्ट हो गया। थोड़ा सा इसको पैडिंग प्रोवाइड करते हैं ताकि गैप मेंटेन हो। तो मैंने प्रोवाइड किया पैडिंग वन आर ई एम और इसको सेव करते हैं। अब आप देखोगे गैप मेंटेन होगा हर एक एंगल पे। मैंने इसका बॉर्डर नहीं लगाया तो शायद आपको देखने को ना मिले। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इन सभी को मैं यहाँ से कट कर, या फिर एक काम करते हैं, आ, पैडिंग को कट कर देता हूँ और यहाँ पे आकर के मैंने अप्लाई किया इसका बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड, ताकि आप देख सको कि एक्चुअली ये लाई कहाँ कर रहा है। तो करंटली ये कुछ इस जगह पे है और अब मैंने पेस्ट कर दिया इसका पैडिंग। सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे गैप मेंटेन हुआ है। ऑब्वियसली मुझे इसको भी कर्व रखना है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो शार्प एजेस है, बट ये राउंडेड है। तो वही सेम प्रॉपर्टी जो हमने अपने सेलेक्ट बॉक्स के लिए, तो वही सेम प्रॉपर्टी जो हमने सर्च बार के लिए किया था, कौन सा था? वो था हमारा बॉर्डर रेडियस पॉइंट फाइव आर ई एम। इसी के साथ साथ इसको भी एक शेडो प्रोवाइड करना है, तो मैंने कहा बॉक्स शेडो प्रोवाइड किया वेरिएबल, और यहाँ पे आकर के मैंने कहा माइनस माइनस, जो भी हमने शेडो बना रखा था वो कलर यहाँ पे पिक कर लिया। सेव और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश, जूम कम करके देखोगे तो कुछ इस तरीके का ये बन चुका है। इसको एक विड्थ एलोकेट करते हैं, तो मैंने प्रोवाइड किया इसको width thirty R E M, save refresh, तो आप देखोगे विड्थ यहाँ पे इससे मिलता जुलता हो चुका है। बाद में इसको अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लेंगे। इसका बैकग्राउंड जो है वो वाइट होना चाहिए है, तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा इसका बैकग्राउंड डायरेक्ट वाई लिख लो, वाइट लिख लो, या फिर इसका कलर कोड यूज़ कर सकते हो आप। सेव एंड रिफ्रेश, तो अब ये देखने में वाइट लग रहा है। अब ये पूरी की पूरी क्लास नेम हम कर लेते हैं यहाँ से कॉपी, लास्ट में आकर के किया पेस्ट, और यहाँ पे आकर के मैं प्रोवाइड करता हूँ शॉपिंग कार्ट के अंदर एक बॉक्स बना हुआ है, उसकी स्टाइलिंग करनी है, तो डॉट के साथ उसको पेस्ट किया और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए इसका भी बॉर्डर मैंने प्रोवाइड किया one pixel solid blue, save और रिफ्रेश, ताकि आप देख सको राइट नाउ वो कहाँ पे है। तो ये हर एक प्रोडक्ट अपने अपने बॉक्स के अंदर बना हुआ है। एक को करेंगे सारा सही हो जाएगा क्योंकि सबका क्लास नेम सेम है। सबसे पहले तो इसको फ्लेक्स कर देते हैं ताकि मोबाइल वगैरह के ऊपर भी सही दिखे, तो डिस्प्ले फ्लेक्स। अब अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो ये रिफ्रेश होते ही इसके प्रोडक्ट्स जो है ना आपस में साइड साइड में शिफ्ट हो जाएंगे। तो अब नीचे का कंटेंट थोड़ा बहुत मुझे देखने को मिल रहा है और जो आइटम्स है उसकी अलाइनमेंट्स को सेंटर कर देते हैं। अभी एक ऊपर है, एक इधर है, एक इस कोने में है। अब अगर रिफ्रेश करता हूँ तो तीनों सेंटर एक लाइन में आ चुके हैं, आपस में चिपक चुका है। तो थोड़ा सा गैप मेंटेन करते हैं, तो मैंने कहा gap, not column gap, directly हमें लिखना है यहाँ पे गैप कितना, one R E M, save और रिफ्रेश। तो आप देखोगे हल्का हल्का गैप मेंटेन हो गया। पोजीशन इसका हम यहाँ पे रिलेटिव कर देंगे, तो मैंने कहा position relative, save and refresh. तो आप देखोगे स्टिल उतना कुछ फर्क नहीं है, बट अभी पड़ेगा। मार्जिन एलोकेट करता हूँ, तो मैंने कहा मार्जिन, डायरेक्ट आपको यहाँ पे मार्जिन लिखना है, ठीक है। टॉप और बॉटम से वन आर ई एम, लेफ्ट और राइट से कुछ भी नहीं देना।
सेव एंड रिफ्रेश तो आप देखोगे हल्का हल्का मार्जिन टॉप और बॉटम से और लेफ़्ट और राइट से इसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। ऑल राइट सो अब हम इस पूरे के पूरे को कर लेते हैं कॉपी। नीचे आकर के मैंने कर दिया उसको पेस्ट और मैंने कहा बॉक्स के अंदर ना मैंने यहाँ पे इमेज लगा रखा है, यानी कि I M G tag ज़रा उसको भी सही किया जाए। तो मैंने इसको प्रोवाइड किया जो इमेज है उसकी हाइट कर दो ten R E M save refresh तो आप देखोगे वो हाइट प्रॉपर अलाइन हो गया और क्योंकि हाइट छोटा हो गया तो पूरा का पूरा हम यहाँ पे कार्ट बॉक्स Shopping Cart अपना देख पा रहे हैं। देन अगेन पूरे के पूरे को कर लेंगे कॉपी यहाँ पे, सिर्फ़ बॉक्स तक। इमेज करने की ज़रूरत नहीं है। नीचे ला करके किया पेस्ट और मैंने इसको प्रोवाइड किया, इसके अंदर एक क्लास नेम है। कौन सा है? वो रिसाइकल बिन है। ज़रा इसकी स्टाइलिंग करनी है। तो यहाँ पे आकर के मैंने डॉट के साथ उसको पेस्ट किया। ये पहले वाले एफ़ ए की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट हमें एफ़ ए माइनस ट्रैश यहाँ पे लिखना है। तो इसके फॉन्ट साइज़ को मैं कर देता हूँ टू आर ई एम ताकि देखने में ये अच्छा लगे। सेव करते हैं और यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे ये प्रॉपरली यहाँ पे अलाइन हो चुका है और इसका फॉन्ट साइज़ इंक्रीज हो गया। इसके पोजीशन को भी यहाँ पे हम करेक्ट कर लेते हैं। तो मैंने कहा इसका पोजीशन नॉट दिस ये रहेगा हमारा पोजीशन एब्सोल्यूट इसको एक बार सेव किया, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश किया तो आप देखोगे वो एब्सोल्यूट पोजीशन पे सेट हो चुका है। टॉप से इसकी अलाइनमेंट प्रोवाइड कर देता हूँ मैं। अगर आपको CSS में कोई डाउट हो तो चैनल के प्लेलिस्ट के ऊपर जाकर के आप CSS की सेपरेट डेडिकेटेड वीडियोस को देख सकते हो। मैंने कहा भाई टॉप से 50 परसेंट पे चले जा। सेव और रिफ्रेश करते हैं तो वो टॉप से और नीचे खिसक के 50 परसेंट पे आ चुका है। राइट हैंड साइड पे इसको लेकर के जाना है तो अगेन वही राइट पे हम दे देंगे इसको two R E M save यहाँ पे आकर के रिफ्रेश तो वो चला गया हमारा राइट पे और यही हमारी रिक्वायरमेंट है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ माउस लेकर के जाने पे ऐसा फील नहीं होता कि ये क्लिकेबल है। तो इसे करने के लिए हमें इसके कर्सर को पॉइंटर बनाना पड़ेगा। मैं इसको सेव करता हूँ, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे ये क्लिकेबल लग रहा है देखने में। इसके कलर को भी चेंज कर देते हैं यहाँ पे। तो मैंने इसको प्रोवाइड किया colour variable minus minus. I think हमने ऊपर कौन कौन से कलर दिए हैं मुझे ध्यान नहीं है, देख लेते हैं यहाँ पे। लाइट कलर आई थिंक हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस जगह पे आकर के मैंने इसको प्रोवाइड किया लाइट कलर, सेव, और यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश तो वो हल्का सा लाइट हो गया। थोड़ा सा वो नीचे खिसका हुआ है एज़ कंपेयर टू प्रोडक्ट्स। तो यहाँ पे मैं ट्रांसफॉर्म का यूज़ कर लेता हूँ। तो मैंने कहा transform translate, I think minus fifty से काम चल जाएगा। सेव एंड रिफ्रेश तो वापस आप देखोगे इधर भी आ गया वो, बट ऊपर नहीं गया। सो ट्रांसलेट वाई शायद चलिए बेटर है, अब ये प्रॉपरली लाइन में मैच हो रहा है। अब जब इसके ऊपर माउस लेकर के जाएंगे तो भी इसका कलर हमें चेंज करना है। तो ये कैसे होगा? सबसे पहले तो जितने भी मैंने बॉर्डर लगा रखे हैं ना, वो आपको समझाने के लिए था, तो मैं उसको फ़िलहाल के लिए यहाँ पे ज़ीरो कर देता हूँ। सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे कुछ हद तक ये मिलता जुलता दिख रहा है। विड्थ वगैरह हम बाद में कम ज़्यादा कर लेंगे। अब यहाँ पे आकर के हॉवर इफेक्ट को लगाना है ट्रैश के ऊपर। इस पूरे को कर लेंगे कॉपी, यहाँ आकर के पेस्ट कोलन, मैंने कहा जब इसके ऊपर हॉवर होगा तो क्या करना है, तो मैंने प्रोवाइड किया कलर चेंज होगा। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा कलर वेरिएबल में से पिक कर ले, कौन सा कलर, माइनस माइनस। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ हमने कौन सा कलर दिया है, आई थिंक ग्रीन है। चलिए माइनस माइनस ग्रीन कलर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया। सेव करके इसको रिफ्रेश करते हैं तो माउस लेकर के जाने पे ये ग्रीन कलर का आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब हमें यहाँ पे फॉन्ट साइज़ को करेक्ट करना है, टोटल को और बटन को करेक्ट करके ट्रांजिशन इफेक्ट यहाँ पे लेकर के आना है। ये मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.